जय माता दी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रेखा, आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको बिना कलश स्थापना के, बिना अखंड ज्योति के और बिना ज्वारे बोए माता दुर्गा भगवती की पूजा किस प्रकार से करें, बिल्कुल सरल विधि आपको बताने वाली हूँ। अगर आप विद्यार्थी हैं, नौकरी पेशे वाले लोग हैं, आपके पास समय की कमी है, तो आप इस प्रकार से माँ दुर्गा भगवती की पूजा करके माँ दुर्गा भगवती की संपूर्ण पूजा का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। सुबह सवेरे आप इस प्रकार से कोई भी पाटा चौकी में जो आपके घर में अवेलेबल हो, आप उसी पर माता दुर्गा भगवती की मूर्ति फोटो आप स्थापित कर लें। थोड़े से चावल के दाने रखकर माँ दुर्गा जी को चुन्नी आप अवश्य उड़ाएं। अगर आप सोलह श्रृंगार का सामान नहीं रखते तो कम से कम चुन्नी और सिंदूर, ये दो चीज़ें तो आपको नवरात्रि के दिनों में अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। माँ दुर्गा भगवती के दाहिने हाथ की तरफ आपको एक कलश रखना है। हम इसमें पंच पल्लव लगाकर या कोई कलश स्थापना नहीं कर रहे, लेकिन माँ दुर्गा भगवती के दाहिने हाथ की तरफ हमें कलश अवश्य ही रखना चाहिए। माँ दुर्गा जी के बिल्कुल सामने चावलों से अष्टदल बनाकर इसी के ऊपर हम दीपक को प्रज्वलित करेंगे। अगर आपको अष्टदल बनाना आता है तो आप चावलों से इस प्रकार से अष्टदल बना सकते हैं, या फिर बिना अष्टदल बनाए थोड़े से चावल की ढेरी बनाकर उसी पर भी दीपक प्रज्वलित किया जा सकता है। माता रानी के दाहिने हाथ की तरफ हमें कलश रखा है और माता रानी के बाएं हाथ की तरफ भगवान गणेश जी को भी अवश्य ही विराजमान करें, क्योंकि किसी भी पूजा को अगर हम करते हैं तो गणेश जी की पूजा के बिना हमारी कोई भी पूजा फलीभूत नहीं होती है। सबसे पहले गणेश जी का ही पूजन करना चाहिए। तो हमें अपने दाहिने हाथ की तरफ थोड़े से चावल के दाने रखकर गणेश जी की मूर्ति प्रतिमा अगर आपके पास है तो आप वो रख लें, या फिर गणेश जी को सुपारी के ऊपर कलावा रक्षा सूत्र लपेट कर भी गणेश जी मानकर पूजा कर ली जाती हैं। अगर आप गणेश जी ना रखना चाहें तो आप केवल गणेश जी का सबसे पहले ध्यान करें और उसके बाद माँ दुर्गा भगवती की पूजा करें। जब भी आप माता दुर्गा भगवती की पूजा करते हुए दीपक को प्रज्वलित करें तो ओम गंग गणपते नमः और सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, इन्हीं मंत्रों के साथ आपको माँ दुर्गा भगवती का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। किसी भी पूजा को करने के लिए सबसे पहले दीपक को ही प्रज्वलित किया जाता है, क्योंकि हमारा कर्म का साक्षी स्वयं दीपक ही होता है। उसके बाद हम सबसे पहले कोई फूल, आम का पत्ता या दुर्वा लेकर हम माँ दुर्गा भगवती को, दीपक को, गणेश जी को शुद्धिकरण कर लेंगे। उनका स्नान का भाव करते हुए उन्हें स्नान कराएंगे। इसके बाद जो भी आपने तिलक लगाने के लिए हल्दी, रोली, कुमकुम, चंदन लेके रखा हुआ है, उनका हम तिलक करेंगे। गणेश जी को, माता शेरावाली को, शेर को, दीपक को और जो कलश हमने पानी का भर के रखा हुआ है उस कलश को भी हम तिलक लगाएंगे। तिलक लगाने के बाद अक्षत आप अवश्य ही माता रानी को, गणेश जी को और दीपक को थोड़े अक्षत के दाने भी आप अवश्य ही अर्पित करें। इसके बाद गणेश जी को, माँ भगवती को, दीपक को, कलश को रक्षा सूत्र मौली जिसे बोलते हैं उसे तोड़कर वस्त्र का भाव करते हुए हमें इनको वस्त्र अवश्य ही अर्पित करना है। स्नान कराने के बाद वस्त्र अवश्य पहनाएं और अगर आपने वस्त्र लाकर रखे हुए हैं तो आप वो वस्त्र भी पहना सकते हैं, या फिर रक्षा सूत्र मोली कलावा जिसे बोलते हैं उसको थोड़ा सा तोड़ के वस्त्र का भाव करते हुए भी हम उन्हें वस्त्र पहना सकते हैं। भगवान केवल भाव के भूखे हैं, वो हमारी श्रद्धा और विश्वास देखते हैं, ये नहीं देखते कि किसके पास कितना धन है, कितना कुछ पूजा में लिया हुआ है। छोटी सी साधारण सी सरल सी विधि से भी हम भगवान को रिझा सकते हैं, उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं। आपने जो भी भोग लेके रखा हुआ है वो भोग उन्हें अर्पित कर दें। मैंने इधर मिश्री और नारियल का प्रसाद रखा है। आप चाहें तो माता रानी को पंचमेवा का भोग नवरात्रि के पूरे नौ दिनों तक लगा सकते हैं, या फिर नवरात्रि के रोजाना नौ दिनों तक आप कोई भी मौसम के अनुसार फल का भोग भी लगा सकते हैं। आप चाहें तो अपने घर में अपने हाथों से बनाकर माता रानी को भोग भी अर्पित कर सकते हैं। जैसी आपकी आस्था है, जैसी आपकी भक्ति है, जितना आपको विश्वास है, उसी के अनुसार माता रानी भगवती का पूजन कर लेना चाहिए। सामग्री अगर कम भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। माता रानी के प्रति आस्था और विश्वास बहुत जरूरी है। आपको जो भी मौसम के अनुसार फल फूल मेवा मिलता है वो सब माता रानी को अर्पित कर दें। भगवान केवल भाव के भूखे हैं। हमारे द्वारा चढ़ाया गया प्रसाद, पंचमेवा, वस्त्र, फल फूल, इनमें से किसी भी चीज़ को वो स्वयं खाने के लिए नहीं आते, वो केवल उनकी सुगंध को महसूस करके ही उन्हें ग्रहण कर लेते हैं। तो इस तरह से आप निसंकोच, अगर आप कुछ भूल भी गए हैं चढ़ाने के लिए, तो जब भी आपको याद आता है क्षमा प्रार्थना करके वो सभी चीज़ें आप माँ दुर्गा भगवती को अर्पित कर सकते हैं। आप सुबह शाम जब भी पूजा करें तो कपूर जलाकर या गाय के गोबर के उपले को जलाकर माता रानी को भोग अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। उसमें दो लौंग घी में डुबोकर पताशे, मिश्री या नारियल का भोग आपको अवश्य ही लगाना चाहिए। माँ दुर्गा के किसी भी मंत्र के साथ आप इस भोग को लगा सकते हैं। आप चाहें तो माँ दुर्गा के नवारण मंत्र का जाप कर सकते हैं। और सारी पूजा हो जाने के बाद आम का पत्ता लेकर या फूल लेकर तीन बार इस तरह से प्रदक्षिणा आपको अवश्य ही कर लेनी चाहिए। सारी पूजा हो जाने के बाद माँ दुर्गा भगवती से क्षमा प्रार्थना आप अवश्य करें। कितना भी ज्ञान हो, कितनी भी पूजा हो, कोई ना कोई छोटी मोटी भूल चूक हो ही जाती है, तो इसलिए क्षमा प्रार्थना हमें अवश्य करनी चाहिए। इस पूजा के बाद आप चाहें तो शाम के समय अपने घर पर आकर या फिर आप संध्या के समय दुर्गा भगवती का सप्तशती का पाठ कर सकते हैं, दुर्गा कवच पढ़ सकते हैं, माता दुर्गा की आरती कर सकते हैं और सुबह सवेरे बिल्कुल साधारण और सरल विधि से इसी तरह से पूजा कर सकते हैं। आशा करती हूँ यह वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी होगा। अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलती हूँ इसी तरह की एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।